हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज बहुत ही यमी रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत कम सामान से बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनेगी, सबको पसंद आएगी, छोटे बड़े को। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। आप हमने थोड़ी सी काजू बादाम और किशमिश ले ली है। आप इसे चॉप कर सकते हैं, ग्राइंड कर सकते हैं, बारीक कट कर सकते हैं। पर हमने यहाँ पर जो जिसमें अदरक इलायची कूटते हैं वो ले लिए हैं, उसी से कूटेंगे। अगर काटेंगे तो मोटी हो जाएगी, ग्राइंड करेंगे तो बहुत ज़्यादा बारीक हो जाएगी। तो इसमें अपने हिसाब से कूटे कट कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं। तो हमने बहुत मोटा मोटा रखे हैं, बहुत बारीक नहीं पाउडर बनाए हैं आने बहुत मोटा किए हैं। बस हमें ऐसे ही चाहिए था, इसीलिए हमने इसमें कूटे हैं। और इसे कूट कूट के सारे को हम तैयार कर लेंगे जितनी की हमें ज़रूरत पड़ेगी। और जो किशमिश है उसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो ड्राई फ्रूट हमारे तैयार है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो हमने एक गैस पर एक कढ़ाई रख दी है और उसमें हम दो चम्मच घी डाल देंगे। आधा चम्मच सूजी डालूँगी। मोटी पतली कोई भी सूजी हो, सूजी का कोई चक्कर नहीं है। और सूजी को अच्छी तरह से भूनेंगे। इसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है, बस इसे भूनना है। मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे इसे पाँच से छः मिनट तक। और इसे का कलर चेंज नहीं करना, बस इसे भूनना ही है मीडियम फ्लेम पर। अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि जो सूजी है उसका कच्चापन निकल जाए। तो देखिए चलाते हुए अच्छी तरह से भून रहे हैं। गैस का फ्लेम तेज़ नहीं करेंगे वरना सूजी बहुत जल्दी कलर चेंज हो जाती है। तो मीडियम फ्लेम पर ही भूनेंगे। आप घी डालेंगे, आप तेल भी ले सकते हैं, लेकिन घी से जो रेसिपी बनती है बहुत ही अच्छी टेस्टी बनती है। तो आप यहाँ पर घी ज़रूर डालिए अगर आपके पास है तो। तो धीरे धीरे करके भूनेंगे। तो देखिए यहाँ पर सात से आठ मिनट हो गए हैं, कलर थोड़ी बहुत चेंज हो गई है, ज़्यादा नहीं। सूजी अच्छे से भून चुकी है, इसमें से इसकी खुशबू आने लगे हैं। तो बस यहाँ पर जो हम कट कूट के रखे थे ड्राई फ्रूट को, उनको डाल देंगे और उनको सूजी के साथ इन्हें भी एक मिनट के लिए भूनेंगे, क्योंकि ड्राई फ्रूट कच्चे हैं, सूजी भून चुकी है तो इसमें एक ही मिनट तक ही भूनेंगे इनके साथ अच्छी तरह से। तो देखिए यहाँ पे एक मिनट हो गए हैं और अच्छी तरह से भून चुकी है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो पता लगता है कि हाँ सूजी भून चुकी है। अब यहाँ पर आप मीठा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप अगर ऐसे खिलानी हो बच्चों को तो आप इसमें शक्कर डाल के मिला के डब्बे में रख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होती है ये। और यहाँ पर हमने चार चम्मच चीनी ली है, मीठा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो चार चम्मच चीनी ले ली है और उस जिस कप से हम सूजी लिए थे उसी कप से दूध लेंगे। तो एक कप सूजी था तो उसी कप से हमने डेढ़ कप यहाँ पर दूध का यूज किए हैं, पानी नहीं डाले हैं, दूध से बनाए हैं। आप चाहें तो इस सूजी में दो चम्मच मिल्क पाउडर डाल सकते हैं या दो चम्मच नारियल का पाउडर डाल सकते हैं, लेकिन हम सिंपल बिल्कुल इजी घर की तरीके से बना रहे हैं। तो अगर ये चीज़ें नहीं हैं तो भी कोई बात नहीं। तो सूजी को अच्छी तरह से मिला लिए हैं और इसमें थोड़ी सी फूड कलर डाल देंगे, क्योंकि सूजी वाइट है तो अच्छी नहीं लगेगी देखने में। तो यहाँ पर हम कलर डाल दें, कलर आप अपनी मनपसंद की डाल सकते हैं, आपकी केसर डाल सकते हैं, जो आपके पास वो डाल दीजिए। तो देखिए कलर डालने से थोड़ी सी अच्छी हो गई है।
और इनको मिला लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल लो कर दिए हैं। जब दूध डाले थे तभी लो कर दिए हैं और लो फ्लेम पर इसे भूनेंगे क्योंकि जो सूजी होती है दूध और पानी को बहुत जल्दी सोख लेती है तो सूजी को पकाना है। तो इसका डो देखिए कैसे बन रहा है और मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से पकाएँगे। अब यहाँ पर जो दूध है अच्छी तरह से सूख चुकी है और सूजी तैयार है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। कढ़ाई मोटी है, उसी गर्माहट से इसे एक मिनट तक अच्छी तरह से चलाते हुए भूनेंगे ताकि जो हमारी सूजी है वो ड्राई हो जाए। तो देखिए आप यहाँ पर ऐसे खा सकते हैं, इसके अपने मनपसंद की शेप दे सकते हैं जैसे आपको पसंद हो। अब इन्हें एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसे ठंडा करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक प्लेट में निकाली है, हल्की हल्की सी ठंडी हुई है, हल्की हल्की सी गर्म है, बाकी ये ठंडी हो चुकी है। बस अब फटाफट से बनाएंगे, वरना ज़्यादा ठंडी हो जाएगी तो इसकी बाइंडिंग अच्छी से नहीं होगी। तो देखिए हमारे पास ये मोल्ड है, मार्केट में बहुत इजी मिल जाती है। तो इसमें हम अच्छी तरह से डाल के अब आपको पता लग गया कि हम क्या बना रहे हैं, मोदक बना रहे हैं। गणपति बाबा जी आने वाले हैं, उनकी तैयारी हो रही है। तो ऐसे आप मोदक बना के इंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए बस इसमें डाल देंगे, हाथों से हल्के हल्के प्रेस करेंगे और बस अपने आप ही शेप बन के निकल जाती है। बहुत इजी होता है। घर में अगर बच्चे हों तो आप उनको दे सकते हैं, बच्चे बड़ी खुशी खुशी से बनाएंगे। बच्चे को ये चीज़ें बहुत पसंद आती है ऐसे काम करना। तो अगर थोड़े से बड़े बच्चे हैं तो आप उनको दे सकते हैं, फटाफट से बना सकते हैं। तो बस इसे बनना तो आसान होता है, बस इसे खोलना निकालना थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है, वरना एक सूजी है तो ये टूट भी सकती है। तो बस अब देखिए कितनी प्यारी शेप लग रही, कितनी अच्छी लग रही है। तो बस ऐसे निकाल के हमने एक प्लेट में रख लेनी है। और कलर डाले थे तो थोड़ी सी अच्छी लग रही है, अगर कलर नहीं डालते तो उतनी अच्छी नहीं लगती। तो बस इसे हाथों से थोड़ा सा बाइंड करेंगे, इसमें डाल के इसे अच्छी तरह से प्रेस करेंगे और फटाफट से इसे निकाल लेंगे। ऐसे बनाना बहुत आसान था, फटाफट से बन रहे थे, बिल्कुल टाइम नहीं लग रहा था बनाने में, बस निकालने में थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता था। देखिए सारे बन गए। अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो भी आपको बताते हैं कि आप कैसे बनाएंगे। बहुत सारे मोदक की रेसिपी हमने डाली हुई है बिना मोल्ड की, हमारे पास भी मोल्ड नहीं था, अब हमने इसे मंगवाए हैं, पहले बिना मोल्ड के ही बनाते थे। तो आपको ऐसे बना के दिखा देते कि हाथों से अच्छी तरह से इसे बाइंड कर लीजिए, जैसे पिनिया वगैरह बनाते हैं, और हथेली पर रख के इसे हल्के हल्के से गोल गोल रोल रोल घुमाते रहिए, थोड़ा सा बाइंड हो जाएगी। और जितना मोल्ड में शेप अच्छी आती है उतना अच्छी शेप तो नहीं बनेगी, लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं, जिसके पास नहीं है उनके लिए है। एक टूथपिक लेनी है, उसे चम्मच के साइडों से भी आप इसे डिज़ाइन दे सकते हैं, चाकू से भी डिज़ाइन दे सकते हैं। तो हमने भी चाकू से और चम्मच से डिज़ाइन बना के आप पहले डाले हुए हैं मोदक। तो देखिए ऐसे बना लीजिए अगर आपके पास मोल्ड नहीं है।
और आधा कप सूजी से देखिए हमारे पंद्रह पीस बने थे और कितनी अच्छे लग रहे हैं। इसमें और कोई डालने की ज़रूरत ही नहीं है तो बहुत अच्छी है। आप भी इस तरह से अगर गणपति बप्पा को आप अपने घर में रखे हैं तब रोज़ न रोज़ दस दिन तक तो किसी न किसी चीज़ का भोग आप लगाते हैं तो आप इस तरह से बना सकते हैं। सेब कितनी प्यारी लग रही, कलर भी बिल्कुल घर की चीज़ों से बनाए हैं। चीनी, सूजी, दूध तो सभी के घर में होते हैं। तो आप इस तरह से बनाइए, है ना कितनी अच्छी रेसिपी। और रोज़ दोनों टाइम भोग लगाना होता है तो मार्केट से आप ले आ सकते हैं, लेकिन घर में भी बनाइए। तो हमने यहाँ पर सात रखे हैं क्योंकि गणपति जी को या सात या ग्यारह मोदक की भोग लगती है। तो हमने यहाँ पर सात रखे हैं, ज़्यादातर तो ग्यारह की ही लगती है या सात की रख लीजिए। तो हमने थोड़ी सी कलर से इसका डिज़ाइन बना दी है। देखिए कितनी अच्छा लुक लग रहा है, देखने में कितना प्यारा लग रहा है। तो आप भी इस तरह से छोटे नॉर्मल घर की चीज़ों से बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलेंगे।